नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है P S CLASSES में। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणिक सूचना लेकर P S CLASSES प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। तो ऐसे में दोस्तों बिग ब्रेकिंग न्यूज निकल करके आ रही है। योगी सरकार को लगा है तगड़ा झटका। प्राथमिक भर्ती 48 घंटे में जवाब मांगा गया है। कोर्ट की फटकार लगी है, निर्णय तुरंत करने की मांग हुई है और आदेश दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट साइड बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। लाइक शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। दोस्तों एक बार पुनः देख सकते हैं, प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के 48 घंटे में जवाब माना, मांगा गया है। योगी सरकार को ताबड़तोड़ जो है फटकार लग रही है, कोर्ट का आदेश जारी हो गया है। चलिए सीधे ले चलते हैं, देख सकते हैं शिक्षक भर्ती में आदेश अनुपालन के लिए 48 घंटे की मोहलत। सचिव बेसिक परिषद से भी हाई कोर्ट ने मांगी जानकारी। परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती का मामला। दोस्तों आपको बता दें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती मामले में उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी के सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी को आदेश का पालन करने के लिए मात्र 48 घंटे की मोहलत दी है। साथ ही सचिव बेसिक शिक्षा परिषद के अधिवक्ता को भी इस मामले में अगली सुनवाई पर नियुक्ति संबंधी कार्य की प्रगति के बारे में जानकारी देने के लिए कहा है। कोर्ट ने यह भी पूछा है कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को भेजे गए पत्र पर क्या कार्रवाई की गई है। देख सकते हैं दोस्तों, बड़ी कार्रवाई। यह आदेश न्यायमूर्ति रोहित रंजन अग्रवाल ने याची उपेंद्र कुमार दयाल, अलका दुबे और अन्य कई अभ्यर्थियों की ओर से दाखिल अवमानना याचिकाओं में अधिवक्ता अनुराग त्रिपाठी और राहुल कुमार मिश्र को सुनकर दिया है। प्रकरण में अगली सुनवाई 21 नवंबर को होगी। कोर्ट ने सचिव बेसिक शिक्षा परिषद, दोस्तों बात करें, को पक्षकार बनाने की अनुमति दी है। कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद राज्य सरकार ने याचियों को एक नंबर नहीं दिया। कोर्ट ने अनुपालन रिपोर्ट मांगी थी, किंतु आदेश का पूर्णतया पालन नहीं किया गया। इस पर आदेश का पालन करने के लिए कोर्ट ने 48 घंटे की मोहलत दी है। यह है पूरा मामला। दोस्तों बता दें कि भर्ती परीक्षा के एक प्रश्न के उत्तर को गलत ठहराते हुए भर्तियों ने उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव की उत्तर कुंजी को हाई कोर्ट में चुनौती दी थी। हाई कोर्ट ने गलत उत्तर कुंजी जारी किए जाने पर उन याची अभ्यर्थियों को एक अंक देकर मेरिट में शामिल करने का आदेश दिया था। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश की सरकार ने कुछ नहीं किया और इस पर एक बार ताबड़तोड़ कार्रवाई हो रही है। मात्र 48 घंटे में ही जवाब मांगा गया है। तो दोस्तों बड़ी अपडेट निकल करके आ रही P S CLASSES आप तक पहुंचा रहा है। इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा भाई बहनों तक शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि सबसे पहले सबसे विश्वसनीय सूचना आप तक पहुंचे तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.